अलिगर्द मुस्लिम युनिवर्सिटी एक बार फिर विवादों में हैं और इस बार विवाद सोशल मीडिया पर हिजाब को लेकर की गई एक टिपड़ी से जुड़ा है दरसर इस मामले में सोशल मीडिया पर मुसल्मान महिलाएं और हिजाब को लेकर के एक पोस्ट पर बीचेक सेकंड एर की एक स्टूडेंट ने लिखा कि AMU हॉस्टल में हिंदू लड़कियों को खुद को कवर करने के लिए मजबूर किया जाता है भारतिय शिक्षा ववस्था हमें खुद को कवर करके रहना सिखा रही है वरना कोई भी आदमी जो है वो एकसाइट होकर हमें सेक्शुलाइज कर सकता है अब इस टिपड़ी के बाद लोगों ने पूछना शुरू कर दिया कि ये कौन सा हॉस्टल है जिस पे उस स्टूडेंट का कोई जवाब नहीं आया और इसी बहस में एक मेल स्टूडेंट इस युनिवरसिटी का वो इस बहस में शामल हुआ और उसने कॉमेंट किया कि लोगडाउन के बाद इंशालला आपको भी हिजाब पहनाया जाएगा वो भी पीतल का इस टिपडी के बाद इस मामले में तूल पकड़ा इस स्टूडेंट ने पुलिस में शिकायत दर्च कराई एक बहस भी जो है वो मीडिया से लेकर के सोशल मीडिया तक हर जगह शुरू हुई सोशल मीडिया पर कई लोगों ने इस बात पर भी एक तरह से चर्चा शिरू की कि कि किसी भी पुरिश को किसी भी में को ये अधिकार नहीं होना चाहिए कि वो किसी भी विमन को बताए कि उससे क्या पहनना है कैसे रहना है और जिस तरह से मैंने आपको बताया स्टूडेंट जो है उसने पुलिस में शिकायत दर्च कराई है यूनिवर्सटी भी इस मामले में जाच कर रही है आपको हम सुनाएंगे एम्यू के जो प्रॉक्टर है वो इस पूरे मामले पे क्या कहते हैं लेकिन पहले बात यूनिव पहले इस नमने reuse haven लेकिन के मुंद्धे शूर इससे कई ज्यादा है उनके मुद्धे अनके concern इससे कहीं ज्याधा है वाइर के लिए मानसी सिंघ ये स्टूडेंट चीडेंट ने एक लेकृश्य है इस लेकमे अलिगर्न मुस्लिम युनिवर्सिटी के जो women स्टूडेंट उ और उसके साथ क्या-क्या बदलाव आए हैं और अब वर्तमान में क्या परिस्तिती हैं मांसी ने उन सब पहलों पर एक तरह से रोश्णी डाली है और फिलहाल जो यूनिवर्सिटी का हाल है जो विमन के कंसर्स हैं उसे भी बयाकिया है कि किस तरह से जो मुवमेंट है आना जा कानून है मांसी का कहना है कि ये कानून मेल स्टुडेंट के लिए नहीं है अब दुल्ला हॉल का जिकर करते वे वो कहती है कि किस तरह से जो संड़े है सिर्फ उसी दिन शाम को आप साड़े पांच पचे तक आपका एक फ्यु टाइम होता है कि तभ ही तक आप बाहर रह सकत पर ही अकसर दी जाती है तो ये पूरी तरह से बॉर्डन पर डिपेंड करता है मांसी सवाल ठारी है कि वहिलाओं के लिए सेफ स्पेस गुड स्पेस बैड स्पेस इस तरह की दलीले दे करके जो उनके अलिये कई सारी अपॉर्चुनिटीज है जो उनका फ्रीडम है उसको एक तरह से कंट्रोल किया जाता है और साथ ही मैं आपको बता दे अलिगर्ण मुस्लिम युनिवर्सिटी इस पूरे इस पूरे नियम कानूनों में अकेली नहीं है ये देश की तमाम युनिवर्सिटीज में इस तरह की नियम कानून है कि विमेन स्टूडिन्स जो है उनके आने जाने का समय होस्टल में किस तरह से रहने का समय ये सब अलग अलग है और हाली में दिल्ली उनिवर्सिटी में भी लगातार इस तरह के नियम कानूनों को इखलाफ शात्राएं आवाज उठाती रही है मांसी ने इस लेक में मोरल पॉलिसिंग के कुछ इंसिदेंट्स क भी हाइलाइट किया है कि लड़कियों को किस तरह से जब भी उनको किस तरह से देखा जाता है किस तरह से उनकी कंप्लेइन की जाती है पेरेंट्स से और मांसी ये भी कहती है कि ये सारे जो मुद्दे हैं ये एम्यू तक सीमित नहीं है बल्कि ये समाज में जो पित्रसत्त पिट्रियाकी है, मिसोजनी है, उसके कारण है और उसी से जुड़े हैं, फिलाल ये भी मांसी ने लिखा है कि इस सब पे किसी एक समुदाई या किसी एक धन को निशाना नहीं बनाया जाना चाहिए, बल्कि जो लाजर प्रॉब्लम है उस पे डिसकेशन होना चाहिए, तो AMU क तीन स्टुडेंट्स ने हम तक अपनी बात पहुचाई है, जिसको आप आगे सुनेंगे, जिसमें वो विमन होस्टर्स के में क्या नियम कानून है, जिनको वो भेतकारी बता रही है, या विमन स्टुडेंट्स के और भी कई क्या कंसर्स हैं, वो हम आपको आगे और इस इन आरोपो के लिए हमने एम यू के जो पब्लिक रिलेशन आफिसर हैं, ओमार पिरजादा उनसे पी बात की है, और उन्होंने इन आरोपो को लेकर हम से कहा कि हर किसी को युनिवरसिटी में जो भी उपलप अपरचिनिटीज हैं, एक्टिविटीज हैं, उसमें हिस जो बदलाओ करने का जो अधिकार है, वो हैड ऑफ दे डिपार्टमेंट या हैड ऑफ दे होस्टिल हॉल उनको पास है, और यह युनिवरसिटी एक रिसिदेंशल युनिवरसिटी है, एडमिन जो है उनका लोकल गार्जन है, और इन्होंने यह भी बताया कि हर जो नियम का युनिवरसिटी के वो स्टूडेंट्स की सेक्योरिटी सेफटी के लिए बनाए गए हैं, यह सारे हर स्टूडेंट्स पे लागू होते हैं, इन्होंने हमसे बातचीत में अपना यह पक्ष रखा है, अब आपको इस आगे के वीडियो रिपोर्ट में हम आपको ये एम्यू की तीन विमन स्टूडेंट्स जो से इस मुद्दे से आगे जा कर दिया, एम्यू में विमन स्टूडेंट्स के क्या कंसर्ण है, किन मुद्दों पर बात होनी चाहिए, बदलाओ आना चाहिए, क्या कुछ सवाल हैं जो ये स्टूडेंट्स उठा रही हैं, आपको तफसीर से बताना चाहता हूं, कि तेरा तारीक को हमारे पास एक कंप्लेंट आई, वो कंप्लेंट का नाम है, जो बीटेक सेकंड यर के इस्टूएंट है, उसने अपने कंप्लेंट में लिखा कि नाम का एक लगका है जो भी आर को अस्तियर करा है, उसने सोशल मीड पर यह पोस्ट किया है, कि लागडाउन के बाद जब इन्वस्टी खुलेगी तो उसको भी हिजाब पहनाया जाएगा और वो भी पीतल का बना वुआ, अब कंप्लेंट ने आपने कंप्लेंट में यह लिखा है कि इस जीज़ को ले करके वो काभी काफी घबराई हुई है, और उसने हमसे रिक्वेस्ट किया कि इसके सिलसले में कारवाई की जया, लड़की ने जो कंप्लेंट है, उसने यही कंप्लेंट तकरीबन वह इसी ही कंप्लेंट उसने एससपी अलीगड को भी भेजा, और उसकी बुनियाद पे एक मुखदमा के खलाफ दर्श हो गया, अं हमारे पास जो कंप्लेंट आई, उस कंप्लेंट के बुनियाद पर हमने फौरण एक तीन मेंबर की कमेटी तश्कील कर दी, और कमेटी से हमने कहा कि जाच करके जल से जल रिपोर्ट दें, ताकि उसकी बुनियाद पे हम भी आगे कारवाई कर सके, उसकी वज़ा यह है कि ज हमारे यहां हर तरह के इस्टुडेंट हैं, मेल भी हैं, फीमेल भी हैं, हिंदू भी हैं, मसल्मान भी और दूसरे मजाइब से भी हमारे इस्टुडेंट हैं, लहाजा इन्वस्टी किसी भी इस्टुडेंट को इस बात के लिए मजबूर नहीं करती कि वो कौन सा ड्रेस पह कि हमारे कुछ प्रफेशनल कोर्स हैं जैसे लाफ के लिए फेकल्टी के लिए फेकल्टी का प्राइब ड्रेस कुट है और उसमें भी ये नहीं है कि कोई किसी लड़की को मजबूर किया रहा हूं कि वो हिजाब पहन करका ऐसा बिल्कुल नहीं है ये बात मैं क्लिरिफाइब क स 나쁘ं़ चीजियों को सपोर्ट करती है जो बाद रहिए कही है सोसल मीडिया पर जिसके शिकायत लड़की ने की है यह बात कोई भी हमाने इनु tiring का आदमी इस चीज को सपोर्ट नहीं कर रहाए है बाल कि हरा आदमी ने इसको कंडम किया है इसके मंजब मंद किया है और इसको फिले इसे कहा थे इसी वज़ा से हमने फॉरण कमेटी बनाई और कमेटी की रिपोर्ट आ गई है उस न्हीं चीज़े आrying हैं इस वज़ा से फिर से उन चीज़े को सामिक कर रहे हैं और रिपोर्ट जैसे फाइनल आ जाती है और रिपोर्ट के इस इस पे इस्टुडेंट डिसिप्लिन एंड कंड़ रू नाइटीन किसी भी लड़की को बुर्क हिजाब पहनने के लिए नहीं करते हैं ना इन्वस्टी का ऐसा कोई ड्रेस कोड है जिसमें हिजाब सामिल हो हर लड़की को अपनी मर्जी के हिसाब से जो ड्रेस अच्छा लगे जो उसको डिसेंट लगे जो असको कंफर्टिबू लगता है वो ड्रेस पहेंटी है और पहेंट सकती है इसके civशित कहीं से कोई पावनदी नहीं लगाती है चाहे हूं हिंदू हो चाहे मुसल्मान हो ना मुसल्मान लड़कियों को हम कहते हैं कि यह हिजाब पहनी है ना हम हिंदू लड़कियों से कहते हैं कि हिजाब पहनी है और ना हमारे यहां कोई ऐसा ड्रेस कोड है जिसमें हिजाब शामिल हो यह बिल्कुल घलत बात है अगर तमाम हिंदू लड़कियां इनुबस्टिग के अंदर डिफरेंट कोर्से में पढ़ रहे हैं खास दोसे पुरफछiनल कोर्से में मेडिकल है इंजिनिरिंग है, लावेटेकंटी हैं, मैनेजमेंट है, ये सब प्रिस्टीडिस कोर्से है इनके अंदर तमाम लड़के और लड़कियां पढ़ रहे हिंदू भी पढ़ रहे हैं मुसल्मान भी पढ़ रहे हैं लेकिन किसी के ऊपर ये दबाओं नहीं कि वो हिजाब करें और कुछ जराय से ये बात आ रही है किसाभ इन्वस्टी के अंदर मजूर क्या इसा बिलकुल रही ह coinc कि अमस्ट है उन्वस्टी एक ट्राइशन सब्सक्राइब अर्णर मजूर करें ना कि हम ढ़ सकता है कि अफने पहन बदशन के लिए कहा जाता लेकिन अलिगधमिय मुस्लिन इन्वस्टी के अंदर आईसा कोई ुड नहीं इसा कोई रगुलेशन नहीं, इसा कोई ड्रेस कोड नहीं, जिसके अंदर हिजाब सामिल हो, और जिसके तहत किसी भी लड़की को, चाहे हो हिंदू हो या मसल्मान हो, उसको मजबूर किया जाता हो, हिजाब हो हिजाब पहनी, ये बात बिलकुल सरा सर गलत है, मैं दुबारा क इस इंसिटिटूट, और जिसके अंदर हो, हिजाब पहनने के लिए मजबूर किया जाता है, और भारतिय सिक्षास प्रणाली, हमें अपने आपको धक्कर रहना सिखाती है, ताकि मर्द हमें गलत नजरों से ना देख सके, इसके बाद दूसरे लड़के ने भी एक कमेंट किया, जिसमें वह कहता है कि लॉक्डाउन के बाद आपको भी हिजाब पहनाया जाएगा, पीतल का, बाद में प्रॉक्टर ओफिस को दी, अपने स् जाच, आगे बढ़ा है, इस सब के दौरान सारे ही मीडिया में इस स्टोरी को कवर किया गया और इसके बारे में बात कोगे, सबने अलिगर मुस्लिम उनिवसिटी में लड़कियों के साथ जितने भी इशोजान सारी चीजों के बारे में बात करने लगे, लेकिन वो पूरा इस चीज के तरफ सेंटर हो गया कि अलिगर मुस्लिम उनिवसिटी में धर्म के आधार पर पक्षपात किया जाता है, भेदभात किया जाता है, लेट मी क्लेरिफाय, इस मांसी से, I am a non-muslim, I am reading here since 2016, it's been 5 years, और आज तक कभी भी अलिगर मुस्लिम उनिवसिटी में धर्म के अधार पर किसी भी तरीकी का पक्षपात, भेदभाव, बाइसिजम, डिस्क्रिमिनेशन नहीं किया गया, it's a complete no, one more thing, that हिजाब कॉमेंट, it's just completely false, मैं एक non-muslim हूँ और मुझे आज तक कभी किसी ने हिजाब पहनने या किसी अलग धंग से कपड़े पहनने के लिए नहीं किया, ध논के अधार पर कोई भी इस्क्रिमिनेशन नहीं है, amyuk के अंदर और इस बात को दोहराने में मैं कभी नहीं चुकंगी, दूसरे इशूस है, जनर के आधार पर इसक्रिमिनेशन है, डिसक्रिमिनेशन है कि अब्दुल्लाहाल में रहने वाली लड़किया अब आपस दाखर होना होता है और दूसरा इस इस 2020 और आज भी अभुला हॉल की स्टूडेंस वॉस्टल से बाहर या ओल के बाहर पोचिंग लासे अटेंड करने नहीं जा सकते हैं इस आर दे इस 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 आर रियल इशूज राइड यहां स्पेशल आउटिंग्स हैं स्पेश अब बढ़ने के बढ़ा को खुमने की प्रमीशन और प्रमीशन मेल जाति हैं इस अग्षियाव देखर प्रमीशन इस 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 बाहर भी ढोला दाओ में तूसरा आउट यहां लाटी हैं लिए और सब्वलाख टूसराइंग्स दिन में अशराद आटिंग्स तो मेनी इंसिदेंस है वे इफ गर्ल कमिट सम्मिस्टेक्स देर देर इस सो मुच इन इन हर प्राइब प्राइब कर ले उसकी निज्टा के साथ खिलवार नहीं किया जाता लेकिन बीते सालों में ऐसी कई घटना हुई है जिसमें अगर लड़कियां गलतियां करती है तो अथ स्थी इस में फिलान रॉकियां का रहीं है ईसने में पहल फिलीजक के घटना इसец अर् सीन आपैर केर्फीय का टीमाव। अई से लुऑ कहना है बश्क या कि खुल संविन, इस्टेश्टा में जाए तो यहीछ.जने उसम अिसने हमने साथ ě भाना सा만 में दोने घुए है त यह सारे ही issues किसी religion या किसी community से नहीं आते हैं. The media is completely centric towards that कि M.E. के अंदर लड़कियों को लेकिए जितनी समस्या हैं वो किसी religion की वजए से किसी community की वजए से हैं. No, these are not. These issues are the result of patriarchy, misogyny, the conservative attitude towards women's freedom. And these all are all pervasive. These are everywhere and we cannot deny this fact. The fight is against patriarchy, the fight is against misogyny, the fight is against conservativeness, the fight is not against the institute, it is not against any particular religion. Of course, there have been so many people who will consider that addressing these issues openly is an act of demeaning and defaming the reputation and status of a legal Muslim university. Let me clarify one more thing again and again that in sari issues ko openly address karne ka main maksad ka wal ye hai taa ki issues ab khatam kye ja sakein. Aligar Muslim university ke status, unseke reputation or unseke fame ko nuqsaan pahunchane ka koye irada nahi. It's just very simple. The fight is not against the institute. It's just against the real cause, the patriarchy, the conservativeness. One should need to move over it. One should need to move on. One should need to understand the real cause, the reason at it ko. My name is Tazeem Junat. I am a student of Aligarh Muslim University. Firstly, I would like to unequivocally condemn the comments which were made by a Muslim boy regarding hijab on Instagram. However, these comments are being taken out of proportion and given a communal turn by prime-time media houses to defame our university. Forget Hindu women, even Muslim students are not asked to wear hijab in the campus. A single guy cannot represent the 4,000 students here. A single incident cannot represent the culture of our university. A lot of female Hindu students have come across on social media and claimed with evidence that they were never forced to wear hijab in the campus. However, they are not even being given space in the argument which is happening right now around this controversy. It is clear that the Godi media is picking out separate incidents, giving it a communal turn to defame our campuses, to defame our spaces and to discredit the discussions that we hold in our campuses regarding equality and social justice. This is not the issue. The issue is that people, because of their religion, are not being given basic human rights. They are being persecuted, they are being lynched. The issue is that Muslim women fear wearing hijab while traveling. I have completed my second year from a legal Muslim university. I consider myself really lucky to be a part of a historical seat of learning and I was definitely not surprised to see my institution being slandered by the media once again. I am a student of gender studies and being someone who has been residing in an all-goals campus, I feel that I am safe to testify that there is no such coercion on anybody regarding dress codes in the university. The accusations are absolutely untrue and I feel that the university cares more about the dress codes of men and boys than ours. That being said, yes, there are some real problems that we as undergraduate students face and fight every day. But if there is a fight, it is not against a community, a religion or an ideology but rather against patriarchy which in my opinion is all pervasive and global in nature and not just confined to my institution alone. The Wire के और वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब करें और बेल आइकान पर क्लिक करें. स्वतंत्य पत्रकारिता की आर्थिक मदद करने के लिए डिस्क्रिप्शन में दिये गए लिंक पर जाएं और अपनी राशी चुने.